Delhi police constable भर्ती 2020 को फिर से एक चौंकाने वाली बड़ी खबर आ चुकी है। एसएससी दिल्ली पुलिस परीक्षा में नकल करने में तीन गिरफ्तार हो चुके हैं। इसके साथ ही मैं कई आपको आंकड़े ऐसे दिखाने वाला हूं, साथ ही विथ प्रूफ आपको कुछ कैंडिडेटों का जो एडमिट कार्ड दिखाऊंगा, साथ ही जिनकी सोल्वर है उनकी फोटोज आपको दिखाने वाला हूं, साथ ही जो एक लेटर है जो एसएससी हेडक्वार्टर पर भेजा गया है एसएससी स्कैम को लेकर, तो इसके बारे में पूरी डिटेल से हम जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से देने वाले। आखिर एसएससी delhi police constable में किस प्रकार Paper Leak का गिरोह लगातार बढ़ता जा रहा है, अलग अलग राज्यों में इसका गिरोह के जो तार है वो जुड़े होने की खबर आ रही है। इसको लेकर हम पूरी जानकारी आपको डिटेल से बताने वाले। अगर आप भी delhi police constable भर्ती 2020 के अभ्यर्थी हो, वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा इस जानकारी को शेयर जरूर कर दे ताकि सभी अभ्यर्थियों तक ये महत्वपूर्ण अपडेट पहुंच जाए। तो यहाँ पर एसएससी की ओर से आयोजित होने वाली delhi police constable भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा में शुक्रवार को मेरठ के प्रतापपुरा के एक सेंटर पर अभ्यर्थी नकल करते हुए रंगे हाथ पकड़ा गया। पुलिस ने प्रतापपुर और कंकरखेड़ा थाने में मुकदमा दर्ज करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। हालांकि इकतालीस ए का नोटिस देते हुए थाने से जमानत भी उसे दे दी गई है। प्रतापपुरा बाईपास स्थित एक संस्थान में दिल्ली पुलिस की ऑनलाइन परीक्षा चल रही थी। सुबह वाली सुबह वाली पारी में अंकित निवासी गांव खेड़ा इंदुपुर जिला शामली से एक पर्ची बरामद हुई। परीक्षक ने पुलिस को बुलाकर आरोपी की सुपुर्द कर दिया गया। केंद्र प्रभारी ने प्रतापपुरा थाने में एफआईआर भी दर्ज कराई है। उधर कंकरखेड़ा के श्री राम कॉलेज में गुरुवार को नकल करते पकड़े गए परीक्षार्थी अखिल जैदी व लैब टेक्नीशियन अजय के खिलाफ वेन्यू हेड अमित कुमार ने मुकदमा दर्ज कराया। अमित कुमार के अनुसार लैब टेक्नीशियन उक्त परीक्षार्थी की टेबल पर काफी देर तक खड़ा रहा, कंप्यूटर में भी उसने कुछ छेड़छाड़ की थी। ऐसे में टेक्नीशियन पर परीक्षार्थी का नकल में सहयोग करने का शक है। वहीं इंस्पेक्टर तपेश्वर सागर ने बताया कि जिन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है वह जमानती है। इसके साथ ही यहाँ पर एक बड़ा लेटर आपको मैं दिखाने वाला हूं जो एसएससी हेडक्वार्टर को भेजा गया है। दिल्ली पुलिस भर्ती 2020 के परीक्षा को लेकर 27/11 से लेकर लगातार एग्जाम में बैठने वाले सोल्वर गैंग का पर्दाफाश किया है इन्होंने। दोस्तों यहाँ पर सबूत के तौर पर देख सकते हो एडमिट कार्ड भी एक ही कैंडिडेट ने कैसा एडमिट कार्ड एडिट किया है। यहां पर आप देख सकते हो ये एक अक्षय कुमार नाम का कैंडिडेट है। ये अक्षय कुमार की रियल फोटोज बताई जा रही है, जबकि सोल्वर के द्वारा इस फोटो का इस प्रकार एडिट करके दूसरे कैंडिडेट को सेम बना के उनका एग्जाम है वो दूसरे कैंडिडेटों के द्वारा दिलवाया जा रहा है। यहां पर आप देख सकते हो एक और कैंडिडेट का एडमिट कार्ड है जो किसी कैंडिडेट ने एसएससी को लेटर लिखा है और दोनों एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी भी साथ में लगाई है। पूरी जानकारी मैं आपको डिटेल से बता देता हूं, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कर दीजिएगा, सभी लोगों तक ये अपडेट पहुंचनी चाहिए, एसएससी तक अपडेट पहुंचनी चाहिए ताकि इसकी जांच होए और जो अभ्यर्थी लगातार कई सालों से तैयारी कर रहे हैं उनको भी यहां पर भर्ती होने का मौका मिले।
तो दोस्तों यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि सविनय निवेदन इस प्रकार है कि प्रार्थी के पास सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस को होने वाले एग्जाम में बैठने वाले सोल्वर गैंग की पूरी जानकारी थी एवं पर्याप्त सबूत एवं दस्तावेज थे और प्रार्थी ने इस फ्रॉड के बारे में आपको लिखित में शिकायत पत्र भी देकर सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस की सुबह अवगत कराया था। मतलब जिस कैंडिडेट ने लेटर लिखा है उन्होंने एसएससी को बताया है कि 27 तारीख को ही मैंने यहाँ पर एसएससी में हेडक्वार्टर है जहां पर एक लेटर लिख के बताया गया था कि ऐसे ऐसे फ्रॉड काम हो रहे, लेकिन मुख्यालय के आपने सूचना पूछताछ के अंदर पर जाकर मैंने वहां बैठे कर्मचारियों से सीनियर ऑफिसर से मिलने का आग्रह किया, परंतु मुझे मिलने नहीं दिया गया और मुझे झूठा आश्वासन देकर मुझसे शिकायत पत्र लिखवाकर रफा दफा कर दिया गया। वही सोल्वर गैंग अपने मंसूबों में लगातार कामयाब हो रहे हैं, परंतु आपकी एसएससी की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। इससे एसएससी पर घोर संदेह होता है और न जाने क्यों मेहनत करने वाले बच्चों के साथ धोखा किया जा रहा है। अर्थात मेरे पास उस दिन के शिकायत पत्र की रिसीविंग भी है जो एसएससी मुख्यालय के कर्मचारियों ने उस कैंडिडेट को दी थी। श्रीमान जी, उन्होंने लिखा है, श्रीमान जी मेरे पास सात बारह दो हज़ार बीस को होने वाले एग्जाम में बैठने वाले सोल्वर गैंग की भी पूरी जानकारी तमाम दस्तावेजों और सबूतों के साथ में है। वही सोल्वर गैंग है जिसका जिक्र मैंने सत्ताईस ग्यारह को बिहार के सेंटर आईओएन डिजिटल जोन में किया था, उसी सेंटर की बात यह कर रहा है। साथ ही delhi police constable exam के बारे में बताया कि सात बारह दो हज़ार बीस को एक अन्य सेंटर जो आईओएन डिजिटल जोन है, आईडी कांट आपका जो कांति मुजफ्फरपुर बिहार में है, उस पर दोबारा आपकी पूर्व में की गई लापरवाही के कारण एक बार फिर सोल्वर गैंग अपने मनसूबों में कामयाब हो गई है। वही उपरोक्त दोनों फर्जी आवेदकों के अलावा भी कई और फर्जी आवेदक इन परीक्षाओं में बैठ रहे और इस गैंग का नेटवर्क बहुत बड़ा है एवं कई बेरोजगार बच्चे जो एप्लीकेंट जो अपनी मेहनत से एग्जाम में बैठते हैं उनके साथ निरंतर आपकी लापरवाही के कारण धोखा और फ्रॉड किया जा रहा है। वही उस कैंडिडेट ने लिखा है कि श्रीमान जी ये सोल्वर गैंग कई एसएससी के सेंटर पर अपनी कार्रवाई को अंजाम दे रहा है। इस सोल्वर गैंग का काम परीक्षा में जाने वाले सोल्वर और आवेदक के चेहरे को मिलाना होता है। करीब 10 से 15 सोल्वर के फोटो से सामान्य तौर पर चेहरा मिलाया जाता है। इसके बाद जिस सोल्वर का चेहरा आवेदक से मिलता जुलता है उसी के फोटो को आवेदक की फोटो से मैच करने के लिए फोटो ब्लेडर ऐप का इस्तेमाल किया जाता है। वही ऐप पर बाल और आंख आदि का मिलान करते हुए चेहरा का ज़्यादातर हिस्सा मिक्स हो जाता है। ऐप से तैयार फोटो प्रवेश पत्र पर लगाया जाता है। इसी फोटो के आधार पर एक फर्जी डीएल या आधार कार्ड बनवाया जाता है और एग्जाम में इन्हीं फर्जी आइडेंटिटी से बैठ जाते हैं। इसमें आवेदन के नाम से सोल्वर परीक्षा देता है, जबकि आवेदक घर पर आराम कर रहा होता है। इससे सोल्वर गैंग आवेदकों से 10 से 15 लाख रुपए तक लेती है, जिसमें कि 50% रकम एडवांस में दी जाती है। ये जो कैंडिडेट है जिन्होंने लिखा है और दोनों एडमिट कार्ड की जो कॉपी है वो इन्होंने साथ लिखा है। इन्होंने कहा कि श्रीमान आपसे अनुरोध है कि सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस को Delhi police constable की परीक्षा उपरोक्त फर्जी तरीके से देने वाले आवेदक यहाँ पर काशिश कुमार, जिनके रोल नंबर भी इन्होंने बताया है three two zero five six double zero one six seven का एग्जाम पेपर निरस्त कैंसिल किया जाए और सात बारह दो हज़ार बीस को दोपहर साढ़े बारह से दो पी एम पर इसी फर्जीवाड़े से बैठने वाले अक्षय कुमार, जिनका रोल नंबर है three two zero five three zero five double zero two के सोल्वर को एग्जाम पेपर में बैठने से रोका जाए, जिससे कि लाखों आवेदकों के साथ एसएससी के माध्यम से छल होने से बच जाए और ये कड़ियां जिनके माध्यम से ऐसे शातिर सोल्वर गिरोह को नाकामयाब किया जाए एवं पकड़ा जा सकता है। अर्थात आपसे उम्मीद है और विश्वास है कि एसएससी की तरफ से पूर्व में की गई लापरवाही को फिर से ना दोहराया जाए, क्योंकि लगातार दोस्तों आज कई दिन एग्जाम चलते हो गए, बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर मिलते हैं, बताते हैं, बहुत सारे सेंटरों की लिस्ट यहाँ पर व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर जो है घूम रही है बार बार कि इन सेंटरों में अगर किसी का एग्जाम है तो 10 लाख में, कोई बोल रहा है 15 लाख में करवाया जा रहा है। ऐसा दोस्तों मैं मानता नहीं हूं, लेकिन दोस्तों ये लेटर एक कैंडिडेट के द्वारा लिखा गया है, जो अजीत सिंह है, जो समाज सेवी अपने को बता रहा है, उन्होंने दोनों एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी भी यहाँ पर साथ में संलग्न की है, साथ में दोनों फोटो भी की है जो अक्षय कुमार की रियल फोटो है, साथ में जो सोल्वर उनके पेपर देने के लिए बैठने वाला है उनकी भी एडिटिंग के बाद की जो फोटोज है वो भी साथ में यहाँ लगाई है। मतलब जो कैंडिडेट जिसने भेजा है उसने विथ प्रूफ ये सारी जानकारी एसएससी को 27 तारीख को ही दे दी थी, लेकिन एसएससी की लापरवाही के बाद में फिर से उन्होंने बताया था कि 7 तारीख को इसी प्रकार कोई कैंडिडेट दूसरे कैंडिडेट का एग्जाम देने जा रहा है, फिर भी एसएससी ने किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की और लगातार ये गिरोह है जो सोल्वर गिरोह है वो अपने मंसूबों में कामयाब होने जा रहा है। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिएगा, सभी लोगों तक ये अपडेट पहुंचनी चाहिए, एसएससी तक अपडेट पहुंचनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो उससे पहले दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि delhi police constable भर्ती 2020 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। साथ में जानकारी अपने दोस्तों के पास में आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि हर एसएससी जीडी कांस्टेबल के पास में ये जानकारी पहुंचनी चाहिए, तभी जाके आप आगे इसकी कुछ कार्रवाई हो सकती है। आपका एग्जाम है उसमें जो कोई कैंडिडेट है उनकी जांच होनी चाहिए जिन्होंने फर्जी तरीके से सोल्वर के रूप में पेपर दिया है, ताकि जो कैंडिडेट है लगातार तैयारी कर रहे हैं उनको भी भर्ती होने का मौका मिल जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।